किसी भी महिला के पीरियड्स तब बंद होते हैं जब उसका मीनोपॉज शुरू होता है। मीनोपॉज शुरू होने की जो उम्र है वो होती है पचास साल के बाद, लेकिन आजकल के दौर में ऐसा ऐसा देखा जा रहा है कि किसी महिला के पीरियड्स चालीस साल में ही बंद हो जा रहे हैं, किसी के अड़तीस साल में बंद हो जा रहे हैं, किसी के बयालीस साल में, किसी के चौवालीस साल में। मेरे पास अक्सर महिलाओं के कमेंट्स आते हैं कि सर मेरे पीरियड्स पिछले चार साल से नहीं आ रहे हैं या तीन साल से नहीं आ रहे हैं या दो साल से नहीं आ रहे हैं, और वो नेचुरली कंसीव भी करना चाहती हैं लेकिन पीरियड्स की वजह से वो कंसीव भी नहीं कर पा रही हैं। कुछ महिलाएं ये कहती हैं कि सर मेरे पीरियड्स चार छः महीने में एक बार आते हैं, लेकिन जब भी आते हैं तो बहुत ज़्यादा पेन होता है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग आती है। या फिर कुछ महिलाएं ये कह रही हैं कि सर मेरे पीरियड्स तो तभी आते हैं जब मैं मेडिसिन का इस्तेमाल करती हूँ। तो आज के वीडियो में आप लोगों को एक ऐसा सॉल्यूशन बताने वाला हूँ पीरियड्स के लिए जिससे कि रुका हुआ पीरियड्स भी आपका चालू हो जाएगा। अगर पीरियड्स इरेगुलर है तो रेगुलर हो जाएगा, और ब्लीडिंग ज़्यादा आती है, पेन होता है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स आपकी ठीक हो जाएगी। सबसे बड़ी बात है कि इसमें आपको किसी भी तरीके की कोई मेडिसिन नहीं लेनी है, और जो भी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा टोटल नेचुरल बताऊंगा, इसका आपको किसी भी तरीके का कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। और जब आपके पीरियड्स रेगुलर हो जाएंगे तो आप नेचुरली कंसीव भी कर सकती हैं। इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक पूरा ध्यान से देखें, ध्यान से सुनें, ताकि आप एक एक चीज़ को सही तरीके से समझ सकें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Alok fitness ideas में। तो चलिए शुरू करते हैं। पीरियड्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आप लोगों को ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि किन कारणों की वजह से पीरियड्स जो है इरेगुलर होते हैं, या फिर बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, पेन होता है, या फिर पीरियड्स कम आते हैं या बंद हो जाते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहला कारण है दोस्तों वो है वज़न कम होना या ज़्यादा होना। आप में से बहुत सारे लोग अब ये सोच रहे होंगे कि पीरियड से वज़न का क्या लेना देना है। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा, चाहे वो कोई भी महिला हो, उसके पीरियड्स और उसके हार्मोन डिपेंड करते हैं उसके बॉडी वेट के ऊपर। हर महिला का बॉडी वेट उसकी हाइट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। और मान लीजिए अगर किसी महिला का वेट कम है तो उसके पीरियड्स या तो आएंगे नहीं, या फिर आएंगे तो ब्लीडिंग बहुत कम होगी, या फिर पीरियड्स जो है बहुत ज़्यादा दिनों में आएंगे। इसके अलावा अगर वज़न ज़्यादा की हम बात करें तो किसी महिला का अगर वज़न ज़्यादा है उसकी हाइट के अकॉर्डिंग, तो उसके जो पीरियड्स है वो भी इरेगुलर हो जाएंगे, और साथ ही साथ उसके पीरियड्स में क्लॉट्स भी आएंगे और उसको जो है पेन भी हो सकता है। दूसरा कारण है दोस्तों हीमोग्लोबिन का कम होना। और अक्सर ऐसा होता है कि महिलाओं के शरीर में हीमोग्लोबिन कम होता है, लेकिन बाहरी तौर पर देख करके ये पता नहीं चल पाता है। कई महिलाएं तो ऐसी हैं जो कि देखने में काफ़ी तंदुरुस्त लगती हैं, लेकिन जब उनका हीमोग्लोबिन चेक किया जाता है तो नॉर्मल से भी कम निकल करके आता है। आपको बताना चाहूँगा अगर शरीर में हीमोग्लोबिन कम होगा तो पीरियड्स के दौरान ब्लीडिंग बहुत कम आएगी, पीरियड्स खुल करके नहीं आएंगे, या फिर कई महिलाओं को तो पीरियड्स बिल्कुल भी नहीं आते क्योंकि उनमें जो है हीमोग्लोबिन काफ़ी कम पाया जाता है।
तीसरा कारण है दोस्तों हार्मोन्स का इम्बैलेंस होना। बहुत सारी महिलाओं में ये प्रॉब्लम होती है और ज़्यादातर महिलाओं में अक्सर ये होता है कि हार्मोन्स इम्बैलेंस होने की वजह से शुरुआत में तो उनके पीरियड्स थोड़े कम आते हैं, धीरे धीरे कम होते होते एक दिन ऐसा आता है कि उनके पीरियड्स आने ही बंद हो जाते हैं। जैसे कि मैंने अभी पीछे आपको बताया, कई महिलाओं के मेरे पास कमेंट्स आते हैं। इसके अलावा कुछ महिलाओं के पीरियड्स जो है काफ़ी ज़्यादा लेट आते हैं या फिर तभी आते हैं जब वो मेडिसिन का इस्तेमाल करती हैं। चौथा कारण है दोस्तों पीसीओडी और पीसीओएस। पीसीओडी यानी कि पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ और पीसीओएस यानी कि पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। ये दोनों बीमारी वैसे तो एक ही होती है लेकिन नाम अलग-अलग है। और इस बीमारी में होता यह है कि महिला की ओवरी में बहुत सारे फॉलिकल्स बन जाते हैं छोटे-छोटे, लेकिन कोई भी फॉलिकल पूरी तरीके से मैच्योर नहीं होता है और इस कारण से उसके शरीर में एएमएच यानी कि एंटी मुलेरियन हार्मोन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बनने लग जाता है और उस महिला को पीरियड से रिलेटेड बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, साथ ही साथ वो कंसीव भी नहीं कर पाती है। पांचवा कारण है दोस्तों सही डाइट का ना होना। आजकल की मॉडर्न लाइफ स्टाइल में लोग घर के खाने की बजाय बाहर के खाने के साथ साथ फास्ट फूड और जंक फूड का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से उनके शरीर को सही विटामिन और प्रोटीन नहीं मिल पाते हैं और इसकी वजह से भी बहुत सारी महिलाओं के पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं। इसके अलावा बहुत सारी महिलाओं के पेट के निचले हिस्से यानी कि पेडू में या फिर पेल्विक एरिया में जो है उनके सूजन आ जाती है, जिसकी वजह से उनको ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होती है, साथ ही साथ उसमें क्लॉट्स भी आते हैं और काफ़ी ज़्यादा उनको पेन भी होता है। तो ये सारे कारण होते हैं दोस्तों पीरियड्स की प्रॉब्लम के। अब मैं बात करने वाला हूँ कि इसको किस तरीके से हम ठीक कर सकते हैं और पीरियड्स को पूरी तरीके से रेगुलर कर सकते हैं। सबसे पहले आपको करना ये है कि जो भी महिलाएँ अंडर वेट हैं उनको अपना वज़न बढ़ाना होगा और अपनी हाइट के अकॉर्डिंग अपना वेट सेट करना होगा। और अगर वज़न ज़्यादा है यानी कि ओवर वेट है तो उनको अपना वज़न कम करके अपनी हाइट के अकॉर्डिंग उसको सेट करना होगा। इसके लिए आप जो है बीएमआई चार्ट की हेल्प ले सकते हैं। गूगल पे जा कर के आप बीएमआई चार्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें जो है अपनी हाइट के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि आपका वेट कितना होना चाहिए। और एग्जाम्पल के तौर पे मैंने सामने स्क्रीन पे बीएमआई चार्ट को लगाया हुआ है, आप चाहें तो वीडियो को रोक करके यहाँ पे आसानी से देख सकते हैं। दूसरा काम आपको ये करना है कि अपना हीमोग्लोबिन ज़रूर टेस्ट कराएँ और हीमोग्लोबिन आप लोगों का जो है 12 ग्राम से लेकर के साढ़े पंद्रह ग्राम के बीच में होना चाहिए। अगर आपका हीमोग्लोबिन कम आ रहा है तो आपको अपनी डाइट में आयरन रिच फूड ज़रूर शामिल करने चाहिए, जैसे कि हरी सब्जियां, दालें और गाजर, चुकंदर, अनार, इस तरीके की चीज़ें आपको ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करनी चाहिए और इससे आपकी बॉडी में काफ़ी तेज़ी से हीमोग्लोबिन बढ़ता है और अगर आपका हीमोग्लोबिन सही रहेगा तो आपका पीरियड्स भी सही आएगा। तीसरा काम दोस्तों आप लोगों को करना है मूनलाइट चार्ज वाटर का इस्तेमाल। और जैसे कि मैं आप लोगों को इमेज में दिखा रहा हूँ, आपको करना ये है कि पीने का पानी किसी कांच के बर्तन में लेकर के चंद्रमा की रोशनी में रख देना है पूरी रात जो है, ताकि उसमें चंद्रमा की रोशनी पूरे अच्छे तरीके से पड़े और इससे जो पानी होगा वो उस चंद्रमा की रोशनी से पूरा चार्ज हो जाएगा।
अगर आप इस पानी का इस्तेमाल करते हैं तो जितनी भी आपकी हार्मोन से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो सारी ख़त्म हो जाएगी और आपके हार्मोन्स पूरी तरीके से बैलेंस हो जाएंगे और ये बहुत ही कारगर और बहुत ही माना हुआ उपाय है। जिस तरीके से दोस्तों चंद्रमा अपनी परिक्रमा 28 दिनों में पूरी करता है, इसी तरीके से महिलाओं का जो पीरियड साइकिल होता है वो भी 28 दिन का होता है। लेकिन आजकल जो है महिलाओं के पीरियड साइकिल बिगड़ चुके हैं, किसी का 30 दिन का, किसी का 40 दिन का, किसी का 25 दिन का। लेकिन जो एक आइडियल पीरियड साइकिल है, यानी कि जो सही पीरियड साइकिल है, वो 28 दिनों का ही होना चाहिए। इसलिए जो चंद्रमा है और महिलाओं के जो पीरियड्स हैं ये आपस में बहुत ही ज़्यादा रिलेटेड हैं। इसलिए आयुर्वेद में भी ये कहा जाता है कि अगर जो महिलाएं पीरियड्स की प्रॉब्लम से परेशान हैं, हार्मोन्स की प्रॉब्लम से परेशान हैं या प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पा रही हैं, तो उनको जो है चंद्रमा की रोशनी से चार्ज किया हुआ पानी ज़रूर पीना चाहिए। और इसके साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करें कि चंद्रमा की रोशनी में कम से कम आधे घंटे रोज़ाना बैठें। चौथा काम दोस्तों आप लोगों को ये करना है कि जो महिलाएं पीरियड्स को लाने के लिए दवाई खाती हैं या फिर पीरियड्स की ब्लीडिंग को कम करने के लिए दवाई खाती हैं या फिर पीरियड्स के दौरान होने वाले पेट में दर्द के लिए वो दवाई खाती हैं, इन सारी प्रॉब्लम्स के लिए जो भी आप मेडिसिन का इस्तेमाल करती हैं उसको आज से ही बंद कर दें, क्योंकि आप मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे तो फ़िलहाल के लिए तो आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, लेकिन आगे के लिए प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। तो मेडिसिन का आप पूरी तरीके से इस्तेमाल बंद कर दें और जो जो चीज़ें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ सिर्फ आप उन्हीं चीज़ों पर ध्यान दें। चौथा काम आप लोगों को ये करना है कि जो भी आप बाहर का खाना खाते हैं, फास्ट फूड, जंक फूड का इस्तेमाल करते हैं, उसको आज से ही बंद कर दें। चीनी का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि चीनी और आर्टिफिशियल शुगर ये आपकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। और ज़्यादातर आइटम जो भी आप मीठी चीज़ें खाते हैं, जैसे कि मिठाई और केक, पेस्ट्री, इस तरीके की जो भी चीज़ें, आइसक्रीम हो गई, इन सब में चीनी का और आर्टिफिशियल शुगर का, आर्टिफिशियल फ्लेवर्स का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। और ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करनी है। घर का बना हुआ हमेशा शुद्ध खाना खाना है, जिसमें प्रोटीन और विटामिन अच्छी मात्रा में पाया जाए। पांचवा काम आप लोगों को ये करना है कि जो भी महिलाएं जिनके पेट में सूजन है, पीरियड्स के दौरान बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग आती है, क्लॉट्स आते हैं, दर्द होता है, तो उन महिलाओं के लिए और बाकी जितनी भी महिलाएं, मैं सबको यही कहना चाहूँगा कि पीरियड्स के दौरान बिल्कुल भी ठंडा पानी ना पिएं। फ्रिज का पानी ज़्यादा पीने का शौक़ होता है लोगों को, ख़ास तौर पे गर्मियों में। और इसके अलावा ठंडी चीज़ें खाते हैं जैसे कि आइसक्रीम और ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी पीरियड्स के दौरान तो बिल्कुल भी आपको इस्तेमाल नहीं करनी है। बाकी दिनों में तो आप एक बार को कर भी सकते हैं, लेकिन मैं तो बाकी दिनों के लिए भी आपको मना करूंगा। जब भी आप पानी पिए तो नॉर्मल पिए और ख़ास तौर पर पीरियड्स के दौरान तो आपको हल्का गुनगुना पानी ही पीना चाहिए। इन सब चीज़ों के अलावा दोस्तों आपको मेन काम जो करना है वो है फर्टिलिटी मसाज। और सामने स्क्रीन पे देखिए मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ फर्टिलिटी मसाज करके।
फर्टिलिटी मसाज करने से आपकी जितनी भी ओवरी की प्रॉब्लम है, यूट्रस की प्रॉब्लम है, पीरियड्स की, हार्मोन्स की ए टू जेड सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी और बहुत ही अच्छा उपाय है फर्टिलिटी मसाज। इसको आप घर पे खुद से कर सकते हैं। करने का तरीका मैंने वीडियो में बताया हुआ है और पूरी वीडियो देखने के लिए आप जो है आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा मैं दिखा रहा हूँ कि फर्टिलिटी मसाज किस तरीके से की जाती है। इसके अलावा जिन महिलाओं को फाइब्रॉइड्स की प्रॉब्लम है या फिर ओवरी में गांठ है, यूट्रस में गांठ है या आप ट्यूब में किसी भी तरीके की कोई ब्लॉकेज आ रही है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स के लिए बहुत अच्छा उपाय है फर्टिलिटी मसाज और आपको ये ज़रूर करनी चाहिए। यहाँ पे आप लोगों से एक बात ये कहना चाहूँगा कि पीरियड्स के दौरान आप लोगों को ये नहीं करनी है। पीरियड्स खत्म होने के अगले दिन से आप शुरू करें और अगला पीरियड आने तक आप लोगों को रोज़ाना सुबह खाली पेट ये मसाज करनी है। पूरी जानकारी के लिए आप जो है फर्टिलिटी मसाज वाला वीडियो देख सकते हैं आई बटन दबा करके, और इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसका लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जा कर के भी आप ये वाला वीडियो पूरा देख सकते हैं और इसमें मैंने सारी सावधानियाँ भी बताई हुई हैं।